भोजपुरी दबंग स्टार खेसारी लाल यादव। जी हाँ, आज बहुत बड़ी खबर उनके लिए हम ये लेकर आए हैं कि अगर सब कुछ सही रहा तो खेसारी लाल यादव आईपीएल में वानखेड़े स्टेडियम में आपको अपना प्रदर्शन दिखाते नजर आएंगे। जी हाँ, ये भोजपुरी इंडस्ट्री के लिए बहुत गर्व की बात होगी। साथ ही साथ आपको बता दें, डीजे ब्रावो के साथ भी खेसारी लाल यादव का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट आने वाला है। इसकी जानकारी हमने आपको बहुत पहले दे दी थी और आगे चलते हुए ये आपको बता दें कि इन सब का खुलासा किया है विवेक सिंह ने, यानी कि खेसारी लाल यादव के मैनेजर ने। साथ ही साथ खेसारी लाल यादव के मैनेजर ने यहाँ बहुत बड़ी बातें भी की। उन्होंने ये कहा कि पवन और खेसारी के बीच कोई कंपटीशन नहीं है, कोई गाली गलौच नहीं हुई, ना ही इन दोनों के बीच कभी कोई मनमुटाव वाली बातें हुई, ये तो सिर्फ उड़ी उड़ाई बातें हैं। हाँ, यहाँ पर विवेक सिंह ने कई मुद्दों पर बातें की, साथ ही साथ ये कहा कि वो किस तरह से अपना काम करते हैं, किस तरह से अपने सुपरस्टार को नंबर वन की रेस में देखना चाहते हैं। और तो और ये कहना गलत नहीं होगा कि इस वक्त विवेक सिंह भोजपुरी के नंबर वन मैनेजर बने हुए हैं, क्योंकि जिस तरह की लॉयल्टी वो अपने स्टार के प्रति दिखाते हैं, जिस तरह से काम वो ग्रैब कर कर लाते हैं अपने सुपरस्टार के लिए, बहुत बड़ी बात है। हाँ, ये बात और है कि पिछले काफ़ी दिनों से एक फ्रेम में नज़र नहीं आ रहे हैं खेसारी और विवेक सिंह, तो इससे ये अफवाहें उड़ी है कि विवेक सिंह और खेसारी लाल यादव के बीच हो चुकी है दूरी। विवेक सिंह ने अपने इस Interview में ये कहा कि अपने लेवल पर वो काम कर रहे हैं और उनका सुपरस्टार वो अपने लेवल पे काम कर रहा है, सुपरस्टार अपने लेवल पे काम कर रहा है। मैं हर जगह खेसारी के साथ फ्रेम में मौजूद नहीं रह सकता, मेरा काम उनके लिए काम लेकर आना है, ना कि उनके साथ सेल्फी खिंचवाना। तो आप क्या कहेंगे विवेक सिंह के इस Interview के बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।